डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ Jyotish, vastu, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मेरे चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत है। राशि की चर्चा को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं पांचवी राशि की तरफ, यानी कि Simha Rashi, लियो। सिंबल को देखते ही आपको पता चल जाएगा कि सिंह के कैरेक्टरिस्टिक्स इस राशि में हैं। सिंह जंगल का राजा, तो एक रॉयल राशि है ये। इनको एक सिंह की तरह रहना ही पसंद है, हमेशा royal. They like to be treated as a Simha और एज अ किंग। यदि आप इनको ड्यू रिस्पेक्ट नहीं देंगे जो ये चाहते हैं, तो आपके बीच में ये रहेंगे भी नहीं। सिंह से इनको एग्रेशन मिलता है। बहुत ऐसा नहीं है कि लड़ाकू होते हैं, झगड़ैल होते हैं, लेकिन एग्रेशन इनमें होता है। वो इनके काम में दिखे, इनके बिहेवियर में दिखे, या कभी-कभी इनके कटाक्ष वाले शब्दों में दिखे, लेकिन एग्रेशन इनमें काफ़ी होता है। लेकिन ओवर the top नहीं होता। जैसे आप ये, ये नहीं कह सकते कि किसी से भी देखते उससे भिड़ जाएंगे, ये नहीं, वैसे नहीं है, लेकिन काफ़ी एग्रेसिव होते हैं। सिंह से जो इनको और कुछ मिलता है वो है इनका एपेटाइट। इनकी भी एपेटाइट एक सिंह की तरह बहुत ज़्यादा होती है। मैं काफ़ी Leo Rashi के लोगों को जानता हूँ और उनकी एपेटाइट बहुत ज़्यादा होती है, मतलब कि जितना एक आम इंसान खाएगा उससे ये तीन गुना भी खा सकते हैं अपनी यंग एज में। एज के साथ थोड़ी डाइट कम होती है, लेकिन जब ये छोटे होते हैं या यंग होते हैं और टीन एज, ट्वेंटीज़, थर्टीज़, तब तक इनकी डाइट बहुत ज़्यादा रहती है। इनका जो स्वभाव है वो है स्थिर। मैंने पहले बताया था कि तीन तरह के स्वभाव होते हैं, चर, स्थिर और द्वि स्वभाव, यानी कि मूवेबल, फिक्स्ड और डुअल। तो इनका है स्थिर स्वभाव, तो थोड़ी इनमें स्थिरता होती है, सोच के थोड़े काम करते हैं, थोड़े धीरे भी होते हैं, थोड़े नॉर्मल से धीरे होते हैं, इम्पल्सिव नहीं होते, सोच समझ के सारे काम करने की चेष्टा रखते हैं। पर इसी जो स्थिर स्वभाव के कारण है कभी-कभी ये थोड़े अड़ियल भी हो जाते हैं।
अपनी बात पर अड़ जाना, किसी और की ना सुनना, मैं जो कह रहा हूँ वही सही है, इसके कारण इनके व्यक्तिगत जो रिलेशनशिप्स होते हैं उसमें प्रॉब्लम्स आती है। दोस्तों के साथ भी आती है, आपस में मियाँ बीवी में भी आती है और हर जगह आती है, क्योंकि कभी-कभी बहुत ही एडमेंट, बहुत ही आ, क्या कहेंगे उसको, बहुत ही चिपक जाते हैं एक पॉइंट को लेकर कि हाँ मेरे मैंने ये कहा है तो ऐसा ही होना चाहिए। इनके साथ कभी बाहर जाएंगे आप खाने पे तो मैंने तो यही मंगाना है और कुछ नहीं खाऊंगा, ऐसा नेचर होता है इनका। थोड़े सेल्फिश होते हैं, थोड़े से सेल्फिश, सेल्फिश शायद सही सही शब्द नहीं होगा, सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। अपने ऊपर इनको अटेंशन चाहिए होती है, जो मैं कहूँ वैसा हो, जो मैं खा, खाना चाहता हूँ वो बने। सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। अपनी बात इनको मनवाना अच्छा लगता है। ये सब सूर्य से आता है, तो उसी पे हम चल रहे थे कि इनके जो स्वामी हैं वो हैं सूर्य, sun. Authority, sun means authority, तो इनको अथॉरिटी चाहिए। जॉब भी ये यूजुअली अगर इनका सूर्य बहुत अच्छा है तो ऐसे ही ढूंढते हैं जहाँ पे अथॉरिटी हो, पैसा भले ही कम हो लेकिन अथॉरिटी हो, जो मैंने बोल दिया वो होना चाहिए, वो अथॉरिटी हो। सूर्य इनके स्वामी हैं, स्थिर स्वभाव है। लग्न से सप्तम भाव इनका होता है, या इनकी राशि से सप्तम जो स्थान है वो है शनि का। तो इनकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं होती। वैसे भी जब हम आगे ग्रहों की बात करेंगे तो सूर्य की बात करेंगे तो पता चलेगा उसमें कैसे इनके अपनी बीवी से अच्छे संबंध नहीं थे, कैसे उनसे दूर हुए, जो इनकी धर्मपत्नी थी छाया। तो इनके यूजुअली मैरिड जो इनकी जो मैरिड लाइफ होती है बहुत अच्छी नहीं होती, उसमें प्रॉब्लम्स आती हैं। एक इंसान को झुकना पड़ेगा, यूजुअली इन्हीं को झुकना पड़ता है, तभी लाइफ सस्टेन करती कर पा पाएगी। इनकी जो मैरिड लाइफ है तभी सस्टेन कर पाएगी यदि ये कॉम्प्रोमाइज़ कर लें। साथ ही में ये जो एलिमेंट है इनका वो है फायरी, अग्नि तत्व की राशि है, तो वहाँ से भी इनमें एग्रेशन आता है। फिर से मैंने जैसे मेष में बताया था, इनकी भी अग्नि उसी कारण काफ़ी जो जठर अग्नि, यानी कि जो हमारी अंदर हमारे पेट में जो अग्नि है, आयुर्वेद के हिसाब से जठर अग्नि उसको कहते हैं, इनकी अग्नि भी बहुत प्रज्वलित होती है, तो इनको भूख बहुत लगती है और पाचन क्षमता भी इनकी बहुत अच्छी होती है। सूर्य का प्रभाव होता है इसलिए इनकी इम्यूनिटी भी अच्छी होती है। इनको जब चोट लग गई, कहीं पे खरोंच लग गई, तो नॉर्मल इंसान से बहुत जल्दी रिकवर कर जाते हैं ये। इनको बीमार भी ये कम होते हैं, होते हैं तो रिकवर बहुत जल्दी कर जाते हैं ये।
इनकी बोन्स स्ट्रांग होती है और बिल्ट भी अच्छी होती है, वेल बिल्ट होती है। पहली चीज़ इनको देख के आप यूजुअली नोटिस करेंगे वो इनका फोरहेड, चौड़ा फोरहेड होता है, बड़ा फोरहेड होता है। शोल्डर्स यूजुअली ब्रॉड होते हैं। हाइट थोड़ी कभी कभी छोटी होती है अनटिल अनलेस लग्न पे शनि या बुध का प्रभाव ना हो तो, वरना इनकी हाइट छोटी होती है। और एक चीज़ इनको देखते ही आप पहचान जाएंगे, इनकी आवाज़, इनकी जो आवाज़ होती है वो बहुत सॉलिड होती है। मतलब कि दस लोग हैं तो इनकी आवाज़ उसमें से अलग से आप पहचान लेंगे, थोड़ी सॉलिड गूंज होती है इनकी। जैसे शेर जब दहाड़ता है तो उसकी आवाज़ कितनी दूर तक जाती है और कितनी अलग होती है, वैसे ही इनकी आवाज़ में भी एक गूंज होती है, एक बेस होता है, बहुत अलग आवाज़ होती है इनकी। तो बाकी अब इनके और थोड़े कैरेक्टरिस्टिक्स जान लेते हैं। हाँ, साथ में एक और बात, पित्त प्रधान होते हैं, इनको एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत होती है क्योंकि इनकी प्रधानता पित्त होती है। भूख इनको बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन इनको एसिडिटी की प्रॉब्लम भी, यानी कि पित्त के जितने भी प्रॉब्लम्स होती है, लिवर संबंधित इश्यूज भी इनको होते रहते हैं। चलते हैं अब इनके थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं। थोड़े फॉरगिविंग नेचर के होते हैं। अगर आपसे कोई इनकी इन किसी ने इनका कुछ बुरा बुरा कर दिया तो उसको माफ़ भी बहुत जल्दी बहुत आराम से कर देते हैं। चैलेंजेस फेस करने में इनको मज़ा आता है। खाना खाने के बहुत शौकीन होते हैं और कुछ भी खा लेते हैं, मतलब कि इनको भूख लगती है बहुत, पेट में जाना चाहिए। यूजुअली इनका ऐसा होता है कि हाँ पेट में जाना चाहिए और खाना बहुत ज़्यादा चाहिए। खा भूख इनको बहुत लगती है। निराश भी कभी-कभी बहुत आसानी से हो जाते हैं। आप इनके दोस्त हैं, संबंधी हैं तो देखेंगे इनको नाराज़ करना कोई मुश्किल चीज़ नहीं होती। थोड़ी सी चीज़ इनके विरुद्ध गई और ये नाराज़ होके बैठ जाएंगे। इनको सर्दी बहुत अच्छी नहीं लगती, गर्मियों में ये थोड़े खुश रहते हैं, सर्दी इनको बहुत अच्छी नहीं लगती। इनको भी थोड़ा घूमने का शौक़ होता है, पर बहुत ऐसा नहीं कि रोज़ ही, पर टाइम टू टाइम इनको ट्रैवल करना अच्छा लगता है। फ्रेंड सर्कल इनका अच्छा होता है, ये चाहते हैं कि इनके अच्छे फ्रेंड्स हों, पर इनको बहुत संभल के रहना चाहिए क्योंकि बहुत देखा है मैंने कि Leo Rashi के जो जातक होते हैं उनके फ्रेंड्स उनको धोखा देते हैं, यूजुअली फाइनेंशियली, पैसे के मामले में इनको धोखा मिलता है इनके दोस्तों से। तो ये चीज़ इनको बहुत ध्यान रखनी चाहिए। लेकिन इनका फ्रेंड सर्कल अच्छा होता है और बड़ा होता है।
गुस्सा भी इनको बहुत जल्दी आ जाता है, ऐसा नहीं कि धीरे धीरे आ रहा है, एकदम गुस्सा आएगा। और वैसे काफ़ी स्थिर स्वभाव के होते हैं, इतना ज़्यादा गुस्सा नहीं करते कि हर वक्त इनको गुस्सा आया रखा आ रहा होता है, लेकिन जब इनका टेम्पर बढ़ता है तो वो एकदम बढ़ता है, उसमें तनिक भी समय नहीं लगता, आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे इनका टेम्पर एकदम ज़ीरो से डेढ़ सौ पहुंच गया। इनको फेमस होने का थोड़ा ये इच्छा होती है, चेष्टा होती है, क्योंकि सूर्य है इनका स्वामी, तो फेमस होना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि लोग इनको जानें, इनको पहचानें, इनकी तारीफ़ करें। फेमस होने का होने की इनकी लालसा होती है। पेरेंट्स से पेरेंट्स की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जब ये पेरेंट्स बनते हैं या ये माँ बाप बनेंगे तो इनके बच्चे इनकी रिस्पेक्ट नहीं करते, उनके साथ इनके इश्यूज़ 110% रहते हैं, बहुत इश्यूज़ रहते हैं इनके अपने बच्चों के साथ। इनको कोई एडिक्शन होना बहुत स्वाभाविक है और किसी भी चीज़ की एडिक्शन इनको बहुत जल्दी हो जाती है। कोई गेम खेल रहे हैं तो उसकी, कुछ खाना पीने की चीज़ है तो उसकी, कुछ नशीली चीज़ है तो उसकी, तो उनको एडिक्शन होना बहुत आसान है और छूटना बहुत मुश्किल, मतलब कि इनको नई नई चीज़ों की एडिक्शन बहुत आराम से हो जाती है। रॉयल साइन है तो रॉयल्टी से रहना इनको पसंद है। घर में गाड़ियाँ हो, बड़ा घर हो, नौकर चाकर हो। कई बार मैंने देखा है इनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं भी होती, तब भी ये इस तरह से रहने की कोशिश करते हैं, भले ही वो लोन लेके हो, किसी से उधार लेके हो, लेकिन अपना जो रॉयल लाइफस्टाइल है उसको छोड़ना इनके लिए मुश्किल होता है, क्योंकि ये रॉयल साइन है, एक शाही इंसान होते हैं, क्योंकि सूर्य की प्रधानता होती है, सूर्य सौर मंडल का राजा है, तो ये भी राजा की तरह रहना पसंद करते हैं। बिल्ट इनकी थोड़ी मस्कुलर होती है और देखने में काफ़ी डिग्निफाइड होते हैं, हमेशा वेल ड्रेस्ड रहेंगे, डिग्निफाइड, और अपने आप को आप पे इम्पोज करेंगे। ये सब सूर्य से आ रहा है इनमें। कमांड चाहते हैं कि कमांडिंग पोजीशन में हो। जैसे थोड़ा थोड़ा मार्स मंगल का प्रभाव होता है, वैसा इनका भी प्रभाव होता है। कभी एक ग्रुप में एक मार्स वाला आ गया और एक सन, यानी कि कोई भी स्कॉर्पियो और एरीज और एक तरफ लियो, तो इनमें ईगो क्लैशेस बहुत संभावित हैं, क्योंकि दोनों ही चाहते हैं कि हमारी प्रधानता रहे।
नोबल काम करने में भी इनको बहुत आनंद आता है, लोगों की हेल्प करते हैं, किसी के भी हेल्प करने का करने की इनमें क्षमता होती है, आर्थिक रूप से किसी और रूप से तो करते हैं और उसमें अच्छा फील करते हैं। ज़्यादा नहीं बोलते, लेकिन इनकी आवाज़ जैसे मैंने पहले बताया काफ़ी भारी और काफ़ी थोड़ा अलग टेक्सचर की होती है। इनको अगर आप थोड़ा सा गलत तरह से ट्रीट करते हैं तो बहुत संभावित है कि अगली बार आपसे बात ही ना करें। क्या जैसे अगर कोई एक ग्रुप में बैठते हों, किसी ने कुछ उल्टा सीधा इनके लिए कह दिया तो बहुत संभावित है अगली बार वो उस ग्रुप का हिस्सा बने ही ना, आए ही ना कभी उस दोबारा उस बैठक में। अब जैसे मैंने बताया फर्म रहते हैं अपनी थिंकिंग में काफ़ी, उस कारण कभी-कभी इनको प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ती है व्यक्तिगत ज़िंदगी में। शायद प्रोफेशनली ये अच्छा रहता है, लेकिन व्यक्तिगत ज़िंदगी में अपनी फर्मनेस के कारण ये कभी-कभी प्रॉब्लम्स फेस करते हैं। इनको जैसे मैंने पहले बताया कि फ्रेंड सर्कल इनका बहुत बड़ा होता है, इनका भी टॉरस की तरह फ्रेंड सर्कल हेल्पफुल होता है, लेकिन धोखा भी इनको इक्वली अपने फ्रेंड्स से मिलता रहता है, तो उस चीज़ का इनको थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। खर्चीले बहुत होते हैं ये, जैसे मैंने पहले भी बताया कि बजट से बाहर होगा तब भी कभी-कभी ये कुछ ऐसी चीज़ खरीद लेंगे जिसके कारण इनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। इनके लिए जॉब कौन सी सूटेबल रहती है? इनके लिए गवर्नमेंट जॉब सबसे सूटेबल रहती है। कोई हाई अथॉरिटी पे जॉब है वो इनके लिए सबसे बल सूट, सबसे सूटेबल रहती है। किसी ज्वेलरी या कोई और प्रीशियस मेटल उसको डील करना इनके लिए सबसे बल सूटेबल, सबसे सूटेबल रहता है। साथ ही में ये अपने हाउस होल्ड को डोमिनेट करना चाहते हैं। अगर इनकी नहीं सुनी जाएगी तो ये आ, किसी को चैन से रहने नहीं देंगे। इसलिए ईगो क्लैशेस होती है, क्योंकि जो इनके मैरिज का भाव है उसके स्वामी है शनि, तो इनके बीच में ईगो क्लैशेस बहुत बनी रहती है। अनटिल अनलेस ये Leo Rashi के जातक कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते तब तक इनकी married life full of turmoil, up and down रहती है। इनकी अथॉरिटी अगर एक्सेप्ट नहीं होती तो प्रॉब्लम्स इनके घर में बनी रहती है। तो ये था एक छोटा सा विवरण Simha Rashi के बारे में। हमारी राशि की वीडियोस जारी रहेंगी, बारह राशि पूरी कवर करेंगे हम। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।